भाई कैसे हैं भाई?
बढ़िया बढ़िया मेरे भाई, बड़ा जबरदस्त कॉमेडी चला रखा था आपने अभी।
जी जी।
आ, आपका अभी जो ये जो सेशन होते हैं ये कॉमेडी से भरपूर होते हैं। सर मेरा एक छोटा सा सवाल है कुरान के हवाले से कि कुरान को एक साइंटिफिक किताब माना जाता है मोमिनों के नजरिए से, तो ऐसा ऐसा क्यों है कि आज के वर्तमान समय में जैसे टीवी, मोबाइल, इंटरनेट, कंप्यूटर या कोई भी हवाई जहाज, ट्रेन, कार कुछ भी आ, अपने मुस्लिम भाइयों के द्वारा ईजाद नहीं की जा रही।
जी जी।
इनके सबके जो इन्वेंटर होते हैं वो मोस्टली यहूदी होते हैं या फिर ये जो अपने अंग्रेज जो भी ईसाई वगैरह होते हैं ये होते हैं। ऐसा ऐसा क्या कमी रह गया हमारा? ये छोटा सवाल है सर।
ठीक हो गया। थैंक यू, आपने बहुत अच्छी कॉमेडी की, अपना ख्याल रखें, टेक केयर जी। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। मुसलमान क्या समझते हैं, मुसलमान क्या नहीं समझते, इससे फर्क नहीं पड़ता। कुरान खुद को क्या कहता है, ये हकीकत है, पॉइंट नंबर वन। और दूसरी चीज, इसके ऊपर पचासियों बार बात हो चुकी हुई है, हमने कई बार बात की है। वो बात यह है कि मुसलमानों को सिस्टमैटिकली एजुकेशन से पीछे रखा जा रहा है इन टू वेज। नंबर वन अंदरूनी तौर पर और नंबर दो बैरूनी तौर से, ठीक है ना।
हम्म।
बैरूनी तौर पर जो बड़ा इशू है ये सेकुलर लॉबी है, इसको बड़ी दफा हमने बात किया, जो ये कहते हैं कि कॉलेज से हिजाब वाली लड़की को साइड पे कर दो, जो दीनदार लड़का है उसको साइड पे कर दो, ये आउटडेटेड हैं, ये ओप्रेस ओप्रेशन ओप्रेस्ड हैं, ये बड़े जनाब बैकवर्ड्स हैं, तो जनाब लिहाजा इनको आगे ना, तो लिहाजा यूनिवर्सिटी का जो पोस्टर इमेज बनाया वो ये बनाया कि एक ऐसी मॉड स्क्वाड लड़की हो जो जनाब चड्डी के अंदर और टाइट पैंटों के अंदर हो। इसी तरीके से लड़का ऐसा दिखाया कि जनाब जो आ, मर्द कम लगे और हिजड़ा ज्यादा लगे। ये यूनिवर्सिटियों की प्रोडक्शन ये सामने आई, ठीक है ना। तो ये चीजें जब सामने आई हैं तो फिर आपको नजर आना शुरू हुआ है कि कौन किस रेस में दौड़ रहा है और क्या मामला हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज है अंदरूनी तौर पर, वो ये है कि मुसलमानों ने इस्लाम को जेन्युइनली पढ़ना छोड़ दिया, उसको सीखना छोड़ दिया, ये बड़ा जरूरी है। इस पर बात की है, मेरी पुरानी एक वीडियो है, शायद मैंने प्राइवेट कर दी for I don't know what reason, पता नहीं क्या मैं चैनल को शायद अपडेट कर रहा था या क्या था, उसको कर दिया। मगरिब की तरक्की का राज, ये वीडियो थी। एक तहरीर है मौलाना वहीदुद्दीन खान की, आप लाख इख्तिलाफ करें, उस तहरीर के ऊपर मैंने तबसरा किया है, कुछ तहरीर है, कुछ उस पर तबसरा है, तो उसको उसको हो सकता है मैं दोबारा पब्लिक करूं। मगरिब की तरक्की का राज, करीबन दो से ढाई साल पहले वो वीडियो मैंने अपलोड की थी। उस पर मैंने नक्शा खींचा है कि क्यों मुसलमान तरक्की की दौड़ से पीछे रह गया और वेस्ट इस तरक्की की दौड़ में आगे चला गया, याद रखना है। इसी तरीके से एक और क्लिप है, वो भी प्राइवेट है इस वक्त। उसकी वजह यह है कि वो जो टॉपिक था, वो टॉपिक या तो इतनी ठेठ ज़ुबान के अंदर मैंने बोला हुआ था, क्योंकि उसको मैंने एक बार सुना तो मैंने खुद मुझे हैरानगी हुई कि यार क्योंकि अब अब मैं जब देखता हूँ तो मैं कहता हूँ यार जो उर्दू मैंने वहाँ पर बोली हुई है, उसको तो कई सनातनी इवन कई मुस्लिम्स नहीं समझ पाएँगे, तो उसका फ़ायदा नहीं है, मगर मैं उसको अपलोड करूँगा। उसमें भी इस टॉपिक को टच किया हुआ है, कुरान की डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस क्यों हैं? ये भी टॉपिक में डिस्कस किया मैंने। कुरान की डिफरेंट अगर कुरान अल्लाह की किताब है तो इतनी डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस क्यों हैं? इस टॉपिक को मैंने डिस्कस किया था आज से दो ढाई साल पहले, छोटी क्लिप थी तकरीबन 20-21 मिनट की। उसको भी मैंने प्राइवेट कर दिया था फॉर this reason के शायद उन लोगों को वो बात समझ नहीं आएगी या लोग उसके लिए रेडी नहीं थे, ठीक है ना? तो ये याद रखना चाहिए। मुसलमान पीछे रह रहा है और उसके पीछे रहने की वजह हालात और वाकयात और अपनी हकीकतों को इर्द गिर्द का तारुफ न करना। भगवत गीता वर्सेस कुरान में आफ्टर लाइफ वाली जो एपिसोड है, ठीक है ना, आफ्टर लाइफ वाली, I guess वो लास्ट एपिसोड वही है, हुई थी? नहीं, उसके बाद एक हुई, ठीक है ना, जो कंक्लूजन है, एक और हुई थी कर्म, कर्म के हवाले से, कर्म। भगवत गीता वर्सेस कुरान की जो छठी एपिसोड है, second last episode after life, उसका जो कुरान वाला सेगमेंट है उसमें मैंने डिटेल से बताया कि कुरान अपने मानने वाले से क्या तकाजा, क्या डिमांड करता है, वो क्या आपको कहते हैं। हम्म? तो ये बड़ा जरूरी है। ओह, एक भाई कहते हैं तीन साल पहले वीडियो में मिर्जा गालिब साहब की तरह उर्दू बोलने, नहीं अड्डा भी नहीं था, हाँ ठेठ उर्दू थी और अभी भी कोशिश करता हूँ कि अपने आप को बेहतर करूं, मगर ये याद रखना चाहिए, यहाँ मैं एक जिक्र करना चाहता हूँ, वो ये है कि मैं कोई ज़्यादा कोई अच्छा स्पीकर तो नहीं हूँ, कोई ज़्यादा कोई अच्छी तकरीर वगैरह भी नहीं करता, ये तो हकीकत है, मैं जानता हूँ, मगर इतना ज़रूर जानता हूँ कि एक अच्छे स्पीकर को या एक अच्छे डिबेटर को अपनी ऑडियंस का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए, ये बड़ा ज़रूरी है। उसके पीछे रीज़न ये है कि जिन लोगों तक आप पैगाम पहुंचाना चाहते हैं, जिन लोगों तक आप बात पहुंचाना चाहते हैं, उन लोगों तक बात ऐसे ही पहुंचे जो उनकी सतह है, ये बड़ा ज़रूरी है। अदरवाइज फिर इतनी कीमती बातें हैं जो ज़ाया हो जाएंगी। तो आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं, या तो आप इल्मी जुबान इस्तेमाल करें, खवास की जुबान इस्तेमाल करें, तो उससे बड़ी तादाद महरूम हो जाएगी, बड़ी ऑडियंस महरूम हो जाती है। जब आप बड़ी टेक्निकल किस्म की, लिंगो किस्म की डिस्कशन करते हैं, तो उन टर्मिनोलॉजीज या इस्तिलाहात की वजह से कई आम जनता जो है वो आपके अहम पॉइंट्स होते हैं उनसे महरूम रह जाती है। तो उसका नुकसान है। तो इसीलिए एक अच्छा स्पीकर जो होगा वो हमेशा अपनी आवाम की सतह पर आकर बात करता है। हाँ, अलबत्ता ये ख़्याल ज़रूर रहना चाहिए कि मौज़ू की जो हकीकत है वो कहीं अवामी ना हो जाए। मौज़ू की हकीकत, तो मौज़ू की अहमियत वहीं रहे, मौज़ू की हकीकत वहीं रहे, मगर उसको समझाने का तरीका इस लेवल पर होना चाहिए कि एक आम आदमी भी जिसने इस्लाम का एक हरफ भी नहीं पढ़ा, उसको भी वो मसला समझ आना चाहिए कि ये बात क्या है और ये बड़ा ज़रूरी है। उस लेवल पर आकर हमारे उलमा को भी, हमारे स्पीकर्स को भी, हमारे रिफॉर्मर्स को भी, हमारे इंटेलेक्चुअल्स को भी बात करनी चाहिए। अलबत्ता ये ज़रूर है कि इल्मी काम होना चाहिए। अच्छा, मैं एक और चीज़ के हक में भी हूँ, जो ये भाई ने सवाल पूछा था, ये कॉमेडी वाले भाई ने, शर्मा जी ने, कि मुसलमान क्यों तरक्की या उन चीज़ों के पीछे रह गए हैं। उसके पीछे एक रीज़न ये भी है, जो मैंने मगरिब की तरक्की का राज़ में भी डिस्कस की थी। वो ये चीज़ है कि मुसलमानों ने उलूम को अपनी सतह और अपनी समझ के मुताबिक ढालने की बजाय खुद को उस लेवल पर ले जाने की कोशिश की है, जो लेवल ख़वास का है, आम का नहीं। लिहाज़ा हुआ ये कि महदूद, लिमिटेड या लिमिटेशंस आना शुरू हो गई लोगों के यहाँ, ठीक है? तो इब्तिदा में इस्लाम की तरक्की का राज़ ये है कि हर आमो ख़ास जो है वो प्रोडक्टिव काम में, प्रैक्टिकलिटी के अंदर अमल में आता था। वेयर एज़ अब हुआ ये कि लोगों ने हर डिपार्टमेंट में ख़ास कर दिया उन चीज़ों को कि ये लोग ये काम करेंगे, हमने नहीं करना, या हम इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। इससे स्कोप ख़त्म होता गया, चीज़ें श्रिंक हो गई। इसमें कोई शक नहीं, इसके प्रोज़ भी हैं मगर इसके कॉन्स भी हैं, स्पेशलाइज़ेशन के या कैटेगराइज़ेशन के। तो ख़ैर बहरहाल ये इल्मी हलकों में या एजुकेशनिस्ट इस पे ज़्यादा बात कर सकते हैं। तो ये बड़ा ज़रूरी है।